हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके YouTube channel KenLearningPoint में। यदि आपको सरकारी टीचर बनना है तो ये कोर्स करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जी हाँ, बात कर रहे हैं Bridge course की। और bridge course PDPET bridge course क्या है, जो प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं कक्षा एक से पाँच तक, उनके लिए Bridge course करना बहुत ही ज़रूरी है। Bridge course के बारे में डिटेल में देखने के लिए आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर वहाँ पर देख सकते हैं Bridge course क्या है और Bridge course कैसे करते हैं, कौन कराता है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Bridge course जो कि PDPET Bridge course है बीएड वालों के लिए। और यहाँ पर सेकंड पेपर की बात करेंगे, सेकंड पेपर जिसका कोड है 522। सेकंड पेपर की बात करेंगे, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखेंगे जो कि सभी एग्जाम में आने वाले हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। यहाँ पर हम बात करें तो सेकंड पेपर जो है उसका कोड है 522 और उस पेपर का जो नाम है वो है प्रारंभिक विद्यालय बच्चों की समझ। तो इसको देखेंगे, इस सेकंड पेपर का जो पहला लेसन है खंड वन, यानी कि फर्स्ट लेसन है बच्चों और बचपन की समझ, शैशवावस्था से किशोरावस्था में परिवर्तन तथा बच्चों के अधिकार। ये लेसन पूरा करेंगे, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है, किशोरावस्था को परिभाषित कीजिए। किशोरावस्था को परिभाषित कीजिए, ये आपका क्वेश्चन है। आंसर देखिए इसका, स्टेनले हॉल के अनुसार किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है। तो एक मनोवैज्ञानिक है, हुए हैं स्टेनले हॉल, उन्होंने कहा है कि जो किशोरावस्था है वो बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है। तो किशोरावस्था की यहाँ पर ये परिभाषा हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, किशोरावस्था में होने वाले विकास को प्रभावित करने वाले तीन प्रमुख कारक बताइए। तो किशोरावस्था में किशोरावस्था में होने वाला जो विकास है उसको प्रभावित करने वाले तीन कारक बताने हैं। वो तीन कारक क्या हैं देख लीजिएगा। पहला है परिवर्तन की गति, दूसरा है परिवर्तन का अंतराल, तीसरा है प्रशिक्षण में अनिरंतरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, किशोरावस्था की कोई तीन प्रमुख विशेषताएं बताइए। अब यहाँ पर किशोरावस्था की तीन प्रमुख अवस्थाएं या विशेषताएं आपको बतानी है। तो आंसर है शारीरिक परिवर्तन, अस्थिरता, अस्थिरता की समस्या। तो किशोरावस्था की तीन प्रमुख विशेषताएं हैं शारीरिक परिवर्तन, अस्थिरता, अस्थिरता की समस्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोरावस्था की दो समस्याएं बताइए। किशोरावस्था की दो समस्याएं बतानी है। पहली समस्या है शारीरिक विकास की असामान्यता, नेक्स्ट, मानसिक विकास में जिज्ञासा। तो किशोरावस्था में ये दो समस्याएं हो जाती हैं। पहली है शारीरिक विकास की असामान्यता और दूसरी मानसिक विकास में जिज्ञासा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किशोरावस्था की समस्याओं का समाधान करने के लिए कोई चार सुझाव दीजिए। किशोरावस्था की समस्याओं का समाधान करने के लिए चार सुझाव बताने हैं यहाँ पर। अब इसका आंसर देखिए। पहला सुझाव है खेलकूद, दूसरा है वाद विवाद, तीसरा है सरस्वती यात्रा, चौथा है व्यवसाय चयन। तो ये चार समाधान हैं जिनसे किशोरों की समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। उनको खेलकूद के माध्यम से, वाद विवाद के माध्यम से, सरस्वती यात्रा के माध्यम से और व्यवसाय चयन करने में हेल्प करें तो किशोरों की समस्याओं का समाधान हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, संरक्षण से क्या तात्पर्य है? संरक्षण से क्या तात्पर्य है, इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका आंसर देख लीजिए। संरक्षण से यह तात्पर्य है कि कोई भी संख्या मात्र तब तक नहीं बदली जा सकती है जब तक उसमें कुछ जोड़ा या घटाया नहीं जाता, चाहे वस्तुओं या वस्तुओं के भंडार की स्थिति या स्थान बदलता रहे। तो संरक्षण से मतलब यहाँ पर बताया गया है कि संरक्षण से यह तात्पर्य है कि कोई भी संख्या है ना, मात्र तब तक नहीं बदली जा सकती जब तक उसमें कुछ जोड़ा या घटाया नहीं जाए, चाहे वस्तुओं या वस्तुओं के भंडारण की स्थिति या स्थान बदलता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, वर्गीकरण किसे कहते हैं? वर्गीकरण किसे कहते हैं? आंसर देखिए इसका, वस्तुओं की समानता एवं विभिन्नता के अनुसार समूहीकरण करना वर्गीकरण कहलाता है। तो जो वस्तुएं हैं उनको अलग-अलग ग्रुप में बांटना, यही वर्गीकरण कहलाता है। तो एक बार फिर से देख लीजिए, वस्तुओं की समानता तथा विभिन्नता के अनुसार कुछ वस्तुएं समान होती हैं, कुछ वस्तुएं अलग-अलग होती हैं, इनके अलग-अलग ग्रुप बना दें तो ये आपका वर्गीकरण कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है श्रेणीकरण किसे कहते हैं? श्रेणीकरण किसे कहते हैं? आंसर, आंसर देखिए, एक समान वस्तुओं को एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित करने की योग्यता श्रेणीकरण कहलाती है। तो एक समान वस्तुओं को एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित करने की जो योग्यता है उसे श्रेणीकरण कहते हैं। मतलब कोई एक प्रकार की वस्तुएं हैं उसको एक ही क्रम में लगाना है, एक ही क्रम में रखना है, इसको श्रेणीकरण कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन, अधिगम का वातावरण अधिगम वातावरण से आप क्या समझते हैं? अधिगम वातावरण से आप क्या समझते हैं, ये है क्वेश्चन, इसका आंसर देखेंगे। विद्यालय में प्रभावशाली शिक्षा के लिए विद्यालय का वातावरण अधिगम के अनुकूल होना चाहिए या होना आवश्यक है। समय व स्थान के अनुसार अधिगम व शिक्षण प्रक्रिया में परस्पर क्रिया की अनुभूति होना आवश्यक है। उद्दीपित अधिगम वातावरण का सृजन एवं निर्माण भी प्रभावशाली होता है। तो अधिगम क्या है? विद्यालय में प्रभावशाली शिक्षा के लिए विद्यालय का वातावरण अधिगम के अनुकूल होना आवश्यक है। समय व स्थान के अनुसार अधिगम व शिक्षण प्रक्रिया में परस्पर क्रिया की अनुभूति होना भी आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास के प्रमुख सिद्धांत संक्षेप में समझाइए। मानव विकास के प्रमुख सिद्धांत संक्षेप में समझाइए। आंसर, यह एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। नंबर दो, सभी अवस्थाओं में पहले सामान्य प्रतिक्रिया होती है, तत्पश्चात विशिष्ट प्रतिक्रिया होती है। नंबर तीन, यह विकास निश्चित दिशा में होता है। नंबर चार, यह एक क्रमिक प्रक्रिया है। नंबर पाँच, विकास पूर्ण विकास पूर्ण से अंश और अंश से पूर्ण की ओर होता है। तो यहाँ पर विकास के प्रमुख सिद्धांत समझाए गए हैं। पांच सिद्धांत यहाँ बताए गए हैं। नंबर एक है, यह एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। नंबर दो, सभी अवस्थाओं में पहले समान प्रतिक्रिया होती है, उसके बाद विशिष्ट प्रतिक्रिया होती है। इसके बाद थर्ड नंबर है, यह एक विकास निश्चित दिशा में होता है। नंबर चार, यह एक क्रमिक प्रक्रिया है। नंबर पाँच, विकास पूर्ण से अंश और अंश से पूर्ण की तरफ होता है। तो हम लोग देख रहे थे सरकारी टीचर बनने के लिए Bridge course, जो कि बीएड धारक हैं उनके लिए ये कोर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि वो प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं तो उनको Bridge course करना बहुत ही आवश्यक है, इसके बिना वो पूर्ण रूप से टीचर नहीं बन पाएंगे। तो हमने यहाँ पर Bridge course के सेकंड पेपर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखे। इसी प्रकार के और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। और भी वीडियो देखने के लिए चैनल पर जाएं और चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर, Bridge course प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से बहुत सारी वीडियो देख सकते हैं जो कि आपकी एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। यदि आपको इसका पीडीएफ कोर्स चाहिए तो आप पीडीएफ कोर्स हमारे व्हाट्सएप नंबर से परचेज़ कर सकते हैं, जिसमें आपको मामूली सी फ़ीस देनी होगी वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़। और उसके बाद आपको यहाँ पर और आपको यहाँ पर ये पीडीएफ फाइल प्रोवाइड करा दी जाएगी, जिसमें ये चार पेपर होने हैं 75 75 नंबर के, और चारों में चारों का कोर्स आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। इसके लिए आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करना है। व्हाट्सएप नंबर है eight seven nine one one eight four five one four. ये व्हाट्सएप नंबर है eight seven nine one one eight four five one four. इस पर आप व्हाट्सअप करके पीडीएफ परचेज कर सकते हैं। इसके लिए मात्र मामूली सी फीस रखी गई है वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।